हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो? सब बढ़िया? चलो बहुत बढ़िया। अब हम current electricity की सीरीज को आगे बढ़ाते हैं और आज के लेक्चर में हम लोग एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं जो कि है current density. Current density क्या होती है बच्चों? चलो पहले current density को डिफाइन करें। Current density यहीं से कंटिन्यू करते हैं। Current density at a point, at a point inside a conductor is defined as, is defined as charge, charge flowing per unit time. अभी आपको मैं पूरी एक्सप्लेन करता हूं definition. Charge flowing per unit time around through a unit area, through a unit area around the point held normal to, normal to the direction of, direction of flow of charge. ठीक है, this is the definition of current density. Definition इसलिए लिखवा रहा हूं इन लेक्चर्स में मैं, क्योंकि ये तो हम लोग सीबीएसई की प्रिपरेशन कर रहे हैं ना, तो वहां पे आपको डेफिनेशन वगैरह भी पूछी जा सकती है, तो वो सारी आपको पता होनी चाहिए। So current density at a point inside a conductor is defined as charge flowing per unit time through a unit area, through a unit area छोड़ दिया मैंने बीच में, through, through a unit area around the point held normal to the direction of flow of charge. ठीक है, ओके। बना क्या, कवि क्या कहना चाहता है इस कविता के माध्यम से, ये हम आपको बताते हैं। ये मान लो एक कंडक्टर है, ठीक है, इस कंडक्टर में ये फ्लो कर रहा है आपका करंट। आपका करंट मतलब कि आप तो करंट नहीं मारते होंगे, इस वायर के थ्रू करंट फ्लो कर रहा है, ठीक है, इस वायर के थ्रू करंट फ्लो कर रहा है और this is, this is an area. मान लो इसका जो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है वायर का, वो एरिया है ए, ठीक। तो Current Density कैसे डिफाइंड होती है बच्चों? करंट आपको पता है एरिया वेक्टर क्वांटिटी है, है ना, ये तो इसका एरिया हो गया ए, बट इस एरिया की डायरेक्शन हुई ये, ठीक है, यहाँ पे एरिया वेक्टर का रोल है थोड़ा सा। तो Current Density है जे, और जे को हम लोग कैसे डिफाइन करते हैं बच्चों? आई बाय ए।
अब इस डेफिनेशन को हम लोग समझने की कोशिश करते हैं कि current density at a point inside a conductor, ठीक है। जैसे यहां पर मैं एक पॉइंट ले लूं P, यहां पर मैं एक पॉइंट ले लूं P, इस पॉइंट के around current density at a point inside a conductor is defined as charge flowing per unit time. अब charge flowing per unit time क्या होता है? Charge flowing per unit time तो करंट होता है, है ना। Through a unit area around the point, इस पॉइंट के अराउंड अगर आपने इससे इस पॉइंट पे Current Density निकालनी है तो इस पॉइंट के अराउंड आप एक यूनिट एरिया बनाइए, उस unit area through a unit area around the point held normal to the direction of flow of charge. अब एरिया तो कैसे भी बन सकता है, लेकिन आपने कैसा बनाना है, जैसे चार्ज फ्लो कर रहा है उसके नॉर्मल, जैसे चार्ज ऐसे फ्लो कर रहा है ना, करंट ऐसे जा रहा है, तो इसके नॉर्मल, यानी कि ये जो सर्कल है अगर थ्री डी में हम लोग बात करें तो ये कुछ ऐसा बनाना चाहिए हमको, ऐसा, मतलब कि ये इसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन के पैरेलल, ठीक है। तो अगर अगर यूनिट एरिया मैं नहीं ले रहा हूं, मान लो ये पूरा एरिया मैंने लिया है और इस एरिया के थ्रू जो टोटल करंट है, ये जो करंट है ये आई है, तो करंट पर यूनिट एरिया कितना होगा, I by A, that is called current density, ठीक है। अब करंट एक ऐसी चीज है ना जो इस पूरी वायर में फ्लो करता हुआ जा रहा है, तो अगर आप इस वायर का छोटा हिस्सा लो, अगर आप इस वायर का इतना पार्ट लो, इतना पार्ट ये, हम्म छोटा मतलब लेंथ वाइज छोटा नहीं, एरिया वाइज छोटा, अगर आप इसका इतना पार्ट लो तो ऑब्वियसली इतने पार्ट में करंट आई तो नहीं होगा, क्योंकि आई तो पूरी वायर में, तो फिर इतने हिस्से में करंट कितना होगा, इतने हिस्से में करंट होगा current per unit area into इस पार्ट का एरिया, है ना। अगर अगर मैं मान लूं कि ये जो छोटा वाला क्रॉस सेक्शन है, ये जो छोटा वाला क्रॉस सेक्शन है, इसका एरिया है ए, तो इसके थ्रू जो करंट होगा छोटा आई मान लो, वो होगा current per unit area into इतने पार्ट का एरिया। तो इससे मैं ये सीधा लिख सकता हूं ना, जे इंटू ए, करंट को मैं सीधा लिख सकता हूं जे इंटू ए, यानी कि अगर मुझे किसी भी वायर में Current Density मालूम होगी तो मैं उस वायर के छोटे बड़े कितने भी पार्ट में निकाल सकता हूं करंट कितना होगा, और ये हमें जरूरत पड़ती है आगे इस चीज की, इसलिए हम लोग ये देख रहे हैं। समझ में आई बात? अच्छा, अगर आपकी जो वायर है वो कुछ इस शेप की हो, जैसे कि ऐसे ऐसे, एरिया जो है ना उसका ऐसा हो, ऐसा, समझ रहे हो, समझ रहे हो, समझ रहे हो? <laughs> ये मेम देख देख के ना ऐसा, ठीक, ऐसा टेढ़ा, मतलब ये तो क्या है, ये तो ऐसे परपेंडिकुलर है, ऐसे काट दे, ऐसे ऐसे सैलेड काटते हैं ना रेस्टोरेंट वाले, टेढ़ा, ठीक है, वैसा अगर एरिया हो तो, तो इस, इस एरिया का, इस एरिया का जो एरिया वेक्टर होगा वो तो थोड़ा इधर होगा, है ना, बिकॉज एरिया वेक्टर जो है, area vector is always perpendicular to the surface area, but current इसमें फ्लो कर रहा है ऐसे, करंट इसमें फ्लो कर रहा है ऐसे। अब करंट ऐसे थोड़ी आएगा, इसमें करंट तो ऐसे ही फ्लो करेगा। तो Current Density इस केस में क्या है, आपको हमेशा ये कंपोनेंट लेना है एरिया का जो कि करंट की डायरेक्शन में है। ये क्या होगा, ए कॉस थीटा। आपको Current Density निकालते वक्त हमेशा वो कंपोनेंट लेना है एरिया का जो करंट की डायरेक्शन में है। तो अगर मैं ये कंप्लीट फॉर्मूला लिखूं, so I will write J equal to I by A cos theta. समझ में आई बात? ओके। और, और I is J into A cos theta. J is a vector quantity बच्चों, J is a vector quantity. कैसे? Area is a vector quantity, current is a scalar quantity, so it is a vector quantity. या फिर सिंपली यहां पे ये स्केलर है, यहां पे कॉस थीटा है, एक वेक्टर है। अगर, अगर ये स्केलर होता, अगर J स्केलर होता, मान लो कि J स्केलर है, करंट तो सबको पता स्केलर क्वांटिटी, अगर J स्केलर क्वांटिटी होता बट एरिया तो वेक्टर है, तो स्केलर इंटू वेक्टर, करंट को वेक्टर होना चाहिए था, but current is a scalar quantity, that means current density is a vector quantity and vector into vector into cos theta is dot product. So current is the dot product, current through any hissa of the wire is dot product of current density and area of cross section. समझ में आई बात? ओके। सो, uh, अगर छोटा सा पार्ट लें, छोटा सा एरिया लें, जैसे ये, ये वायर है, है ना, इस वायर में छोटा सा हिस्सा ले लिया ये, ये जिसका एरिया है मान लो डी ए, हम्म, तो इसके थ्रू करंट कितना होगा, D I, J dot D A. तो टोटल करंट पूरे वायर में टोटल करंट कितना होगा, जे डॉट डी ए का इंटीग्रल। ठीक है, ज्यादा इस फॉर्मूले की इस वाले टर्म्स में तो जरूरत नहीं पड़ेगी, सीबीएसई में तो बिल्कुल नहीं पड़ेगी, फिर भी पता होना चाहिए भाई यहीं से आया। नॉर्मल कोई भी फॉर्मूला फिजिक्स का उसको इस फॉर्म में तो लिखा ही जा सकता है ना छोटे पार्ट्स के लिए, तो वहां से ये फॉर्मूला आया है। ठीक, समझ में आ गई बात। तो ये आपकी Current Density होती है। SI unit, SI unit of current density, SI unit of current density is current क्या है, करंट पर यूनिट एरिया है ना, एम्पियर पर मीटर स्क्वायर। और डायमेंशंस, Dimensions ampere current है ना, A length L minus, clear. Okay, numerical करें इस पे, चलो करते हैं। मान लो क्वेश्चन है कि एक वायर है और उस वायर के की उस वायर के थ्रू करंट है I suppose, ठीक है। इसकी Current Density हमको गिवन है बच्चों, मान लो Current Density है 5 milli ampere per metre square, ये Current Density है 5 milli ampere per metre square. तो बताओ ऐसा यूनिट्स में कितनी हुई है, 5 इंटू टेन की power minus three ampere per metre square, ये Current Density है। क्वेश्चन है कि इसका एक छोटा सा हमने पार्ट लिया, मान लो इतना, ठीक, जिसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है, या हम लोग मान लें कि इसमें रेडियस ऑफ क्रॉस सेक्शन दे रखा है 1 mm, तो 1 mm क्रॉस सेक्शन के थ्रू करंट कितना होगा, 1 mm क्रॉस सेक्शन के थ्रू करंट होगा I equal to J dot A, यानी J A cos theta, J J A A, इसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन होगा 22/7 into one M M, one M M is ten की power minus three R square, metre में कन्वर्ट कर दिया ना, into cos theta, cos zero degree. क्यों? क्योंकि ये नॉर्मली है ना, ऐसे है ये एरिया, ऐसे ही होगा, ऐसे करंट भी ऐसे ही है, एरिया की डायरेक्शन भी ऐसे ही है। So finally answer is 3.14 into five, three point one four ले लो पाई की वैल्यू, 15.7 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री और माइनस सिक्स, बहुत ही कम करंट, यानी कि 15.7 नैनो एम्पियर, बहुत कम करंट आया है। पहले ही एक्सपेक्टेड था कि इतना कम करंट आएगा, because current density देख रहे हो 5 मिली एम्पियर, मिली एम्पियर कितना कम करंट होता है पर मीटर स्क्वायर, एक मीटर स्क्वायर एरिया इतना बड़ा होता है ना, तो इसमें ऑलरेडी करंट कम है तो छोटे हिस्से में और कम आएगा। समझ में आई बात? अच्छा, Current Density से एक बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला निकलेगा बच्चों, जिसको हम लोग बोलते हैं vector form, vector form of Ohm's law, vector form of Ohm's law. Vector form of Ohm's law क्या है? देखो, सो जे का, जे की वैल्यू क्या है, जे का फॉर्मूला क्या है, आई बाय ए, है ना। और हमने पीछे निकाला ना कि आई क्या होता है, ए एन ई वी डी, है ना। जे है आई बाय ए और आई होता है ए एन ई वी डी। ये relation between current and drift velocity वाला डेरिवेशन। सो अगर मैं ये आई की वैल्यू यहां पुट कर दूं, देयरफॉर अगर आई की वैल्यू यहां पुट कर दूं तो A N E V D by A, A से ए कटा, जे हो जाएगा एन ई वी डी। हम्म, ये भी एक इंपॉर्टेंट रिजल्ट है अपने आप में, एक दो बार तो क्वेश्चन इसी पे आया हुआ है। What is the relation between current density and drift velocity, relation between current density and drift velocity, इसको आप याद रखें। सो, इसको ऐसे लिख सकते हैं, एन ई वी डी क्या, वी डी का फॉर्मूला क्या होता है, ड्रिफ्ट वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है E E by M into tau. तो जे हो गया N E square tau by M, थोड़ा सा रीअरेंज करके लिखा ना। और याद करो पिछले ही लेक्चर में आपको बताया कि ये क्या होता है, ये रेजिस्टिविटी का रेसिप्रोकल, रेजिस्टिविटी होता है M upon N E square tau, ये रेजिस्टिविटी का रेसिप्रोकल, रेजिस्टिविटी का रेसिप्रोकल होता है कंडक्टिविटी, जिसको हम लोग डिनोट करते हैं सिग्मा से। ये वेक्टर क्वांटिटी है, ये स्केलर है, ये वेक्टर क्वांटिटी है, तो इसके ऊपर वेक्टर का साइन लगा दो। दिस इक्वेशन इज कॉल्ड बच्चों vector form of Ohm's law. बच्चों नहीं कहते इस इक्वेशन को, कहते हैं vector form of Ohm's law. ठीक है, याद रखना है आपने ये, ये डेरिवेशन भी आपको आ सकता है। तीसरी क्वांटिटी की बात करें आज की, जो कि है मोबिलिटी। मोबिलिटी, मोबिलिटी को हम लोग रिप्रेजेंट करेंगे म्यू ई से। मोबिलिटी क्या है बच्चों? मोबिलिटी इज डिफाइंड एज, किसी भी चार्ज पार्टिकल के लिए मोबिलिटी डिफाइन की जा सकती है। हम लोग डिफाइन कर रहे हैं इसको फिलहाल इलेक्ट्रॉन के लिए, आगे सेमीकंडक्टर्स चैप्टर आएगा, हम होल के लिए भी इसको डिफाइन करेंगे। होल आपको नहीं पता है अभी क्या होता है, तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अभी हम आपसे एक्सपेक्ट भी नहीं कर रहे current electricity में कि आपको पता हो। Mobility is defined as drift velocity per unit electric field, ये तो इसका फॉर्मूला है, ठीक है, फॉर्मूला है, बता दिया, लर्न कर लो। लॉजिक क्या है, ये एक नई क्वांटिटी क्यों निकालनी पड़ी बच्चों? मोबिलिटी का मतलब क्या होता है, जनरल मतलब क्या होता है? मोबिलिटी का मतलब होता है कि कोई चीज कितनी मोबाइल है, मोबाइल फोन <laughs> नहीं, कोई चीज कितनी मोबाइल है मतलब कितना इजीली मूव कर सकती है। यानी एनिमल्स में मोबिलिटी ज्यादा है, प्लांट्स में कम है। वाटर में मोबिलिटी ज्यादा है, हनी में कम है। वाटर इजीली फ्लो कर सकता है, बट उसको हम फिजिक्स की दूसरी टर्म्स विस्कोसिटी वगैरह से और ज्यादा डिफाइन करते हैं, ठीक है। जो इजीली मूव कर सकता है उसको मोबिलिटी बोलते हैं।
उसको मोबिलिटी बोलते हैं, मतलब एबिलिटी टू मूव इजीली और एबिलिटी टू मूव फ्रीली, ठीक है। सो आप देखो कोई भी चार्ज पार्टिकल कब मूव करता है, जब इलेक्ट्रिक फील्ड में आता है, और जब वो इलेक्ट्रिक फील्ड में मूव करता है तो वो वेलोसिटी जो एक्वायर करता है उसको उसकी ड्रिफ्ट वेलोसिटी बोलते हैं। तो आप ये सोचो कि मोबिलिटी ज्यादा मोबाइल कब होगा कोई भी चार्ज पार्टिकल, जब वो ज्यादा से ज्यादा वेलोसिटी एक्वायर कर ले कम से कम इलेक्ट्रिक फील्ड में, है ना। थोड़ी सी इलेक्ट्रिक फील्ड लगाई, भागा, दो आप दो चार्ज पार्टिकल्स हैं आपके पास, दोनों पे बराबर इलेक्ट्रिक फील्ड लगाओ या दोनों को बराबर इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा, जो ज्यादा भागेगा आप कहोगे यार ये ज्यादा मोबाइल है, इसकी मोबिलिटी ज्यादा है ना। तो drift velocity per unit electric field, that is called mobility and it can be defined for any charge particle. ऐसा यूनिट क्या बनेगी अजीब सी मोबिलिटी की, ऐसा यूनिट क्या बनेगी, देखो metre per second upon newton per coulomb, ये क्या बनेगी, मीटर पर सेकंड, क्या बनेगी रे, मीटर सेकंड इनवर्स, ये उल्टा होके कूलम्ब ऊपर आ जाएगा, कूलम्ब न्यूटन इनवर्स, ठीक है। ये कोई भी चीज कटी नहीं, कुछ भी नहीं हुआ। एक चीज हम लोग और कर सकते हैं, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड की यूनिट वोल्ट पर मीटर भी होती है, जो हमको पोटेंशियल ग्रेडियंट से पता चली है ना, ई होता है डीवी बाई डी आर, तो वोल्ट पर मीटर भी होती है, और इसकी हम वो यूनिट बनाते हैं M by S upon V by M, ये मल्टीप्लाई होके M by S into M by V बनेगी। So it is metre square per volt per second, that is the SI unit of mobility, जिससे आप इसकी डायमेंशन भी निकाल सकते हो, ठीक। तो ये छुटपुट दो तीन टर्म्स बची थी, तो मैंने कहा इनको जरा आप निपटाते चलें। मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट video lecture में। खूब प्रैक्टिस करना, खूब मेहनत करना और 95 प्लस जरूर लेकर आना। All the best.